नमस्ते। आप सभी को दीपावली के इस पावन पर्व पर ढेर सारी शुभकामनाएँ और ईश्वर से यही प्रार्थना है कि आप सबकी दीपावली शुभ हो और आपके जीवन में आनंद, स्वास्थ्य लगातार बना रहे और आपके हाथ से अच्छे कार्य होते रहे। बहुत महत्वपूर्ण है। दीपावली हमारा जो पर्व है वो एक अत्यंत शुभ पर्व है हम लोगों के लिए। और ये दीपक के साथ मनाया जाता है, प्रकाश का पर्व है। ऐसा कहते हैं कि जो सत्य का प्रकाश है वो सबसे वो चिरंतन है। बाकी लोग बड़ा प्रकाश तो कर सकते हैं, मैजिक कर सकते हैं, एकदम चमक सकते हैं, आ सकते हैं, जा सकते हैं, लेकिन जो सत्य का प्रकाश है वो सतत चलता है, चिरंतन है और वही जीवन में हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आजकल के समय में पूरा समाज जब जागृत हो रहा है और जैसे बोलते हैं कि हमारा देश भी समृद्धि की तरफ जा रहा है कि ऐसा कोई घर न रहे कि जहाँ दीपावली का पर्व धूमधाम से न मनाया जा सके। यानी इतनी समृद्धि अपने देश में आ जाए कि किसी भी घर में ऐसी स्थिति न बने कि वो दीपावली कैसे मनाए। तो ये सबसे बड़ी मुझे लगता है कि कामना होगी और ये तभी संभव है जब हम शुभ चिंतन और एक सकारात्मक विचार को समाज में प्रसारित करें, ताकि लोग स्वार्थ से उठकर लोक कल्याण के लिए आगे बढ़ें। और मुझे लगता है कि तभी ये संभव है कि सबके घर में वो एक जो दीपक है दीपावली का वो अच्छे से जल सके। और इसलिए हम लोगों की, मुझे लगता है कि मीडिया जगत की बहुत बड़ी भूमिका है कि एक सही विचार, सही चिंतन, एक सकारात्मक बात लोगों तक पहुंचे और उसमें सत्य बना रहे, उसका श्रृंगार कर सकते हैं और अपने अपने क्षमता के अनुसार उसमें रस डाल सकते हैं, परंतु रस डालते समय ये बात जरूर ध्यान में रहे कि अगर सकारात्मक भाव समाज में प्रसारित होंगे तो वो राष्ट्र की सेवा है और जिससे वास्तव में दीपक हर घर में जलेंगे। आज बहुत बड़े एक महत्वपूर्ण ऐसा समय है, संघ के द्वारा सभी लोगों का एक आह्वान किया जाता है कि अपने घर में जब भी दीपावली है तो सभी लोग अपने घर के आसपास, अपने घर में जो भी लोग काम करते हैं या किसी न किसी तरीके से कोई ना कोई सेवाएँ अपने घर में देते हैं, उन सभी की दीपावली की चिंता हम करें और उनके जीवन में भी दीपावली सुखकारी हो, इसके लिए कोई ना कोई अपने दीपावली की जो भी प्लानिंग होगी, योजना होगी अपने घर की, उसमें उनके भी, उनको भी सहभागी करने की कोई योजना निश्चित रहे। और मैं चाहूँगा कि आप लोग तो सभी लोग सामाजिक हैं, समाज के सब हिस्से को देखते हैं, सामाजिक की वास्तविकता आपके सामने है, तो निश्चित अपने घर से हम लोग ये प्रयोग और ऐसे शुभ पर्व पर प्रारंभ कर सकते हैं। क्योंकि अभी ये बात बहुत महत्वपूर्ण है कि हर परिवार से ये बातें हो। इसलिए आपने सुना होगा, लगातार आप लोग सुन रहे हैं, हम पंच परिवर्तन पंच परिवर्तन की बात संघ की तरफ से लगातार कर रहे हैं। तो मैं इस पर्व पर आप लोगों से भी ये कहना चाहूंगा, ये कोई पॉलिटिकल प्रोग्राम नहीं है, ये एक समाज में परिवर्तन का, जिसमें सभी की भूमिका है और इसमें सभी का भला है और सभी की भूमिका है। और किसी को किसी के बैनर पर ये नहीं करना है, अपने अपने लेवल पर, अपने अपने स्तर पे करना है। इसलिए अपने समाज में कोई भी सामाजिक भेदभाव न रहे, ऐसा हम सभी लोग सोचते हैं। तो दीपावली का ये पर्व है, इस निमित्त हम अपने आसपास के लोगों में ये भेदभाव समाप्त कर सकते हैं। अपने दफ्तर में भी होता है, कई सारी कैटेगरीज बनी होती है, लेवल्स बनी होती है। कम से कम त्योहारों पर वो लेवल्स को भूल कर हम सबको दीपावली की शुभकामना दे सकते हैं, वहां से शुरुआत कर सकते हैं। तो हमारी दीपावली शुभकामना में वो सारे लोग शामिल हो जाएं, ये देखें कि समाज के सभी लोग जो किसी न किसी तरीके से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष जुड़े वो भी शामिल हो जाए, तो सामाजिक समरसता अपने आप ही स्थापित होती है। और वैसे ही परिवार की बात हो रही है, तो हमारे यहाँ तो परिवारों के रिश्ते, इसमें त्योहारों की बहुत बड़ी भूमिका है, क्योंकि अन्यथा तो हम लोग रोज व्यस्त रहते हैं, लेकिन जब त्योहार आते हैं तो हम अपने मित्रों से मिलते हैं, परिवार वालों से मिलते हैं, रिश्तेदारों से मिलते हैं, दूर दूर के लोगों से मिलते हैं। तो इस निमित्त भी इसको रूखा सूखा न रखें। हम कितने भी बिजी हो, पत्रकार लोग तो ट्वेंटी फोर बाय सेवन duty में रहते हैं आप लोग, तो मैं समझ सकता हूँ, लेकिन हम इस निमित्त ऐसे सभी लोगों को जोड़े, कोई ना कोई ऐसे अवसर बनाए, अपने मित्रों में बनाए, घर में बनाए। और आज का ये अवसर भी इसीलिए बनाया है ताकि हम एक रिश्ते जोड़ सके, एक दूसरे से मिल सके, कुछ क्षण बांट सके। आप लोगों से भी मैं कहूंगा कि आप जहां रहते हैं, जहां वर्क करते हैं, या जहां भी आपका कोई सर्कल होगा, वहां कोई ना कोई छोटा बड़ा जैसा भी होगा ऐसा अवसर बनाया जाए।
और जिससे हम अपने पारिवारिक जो रिश्ते हैं उसको हम और पूरे परिवार के साथ, घर परिवार के साथ ऐसा आयोजन हम छोटे मोटे स्तर पर अपने यहाँ भी करें ताकि हम सबको जोड़ सकें। यही कुटुंब प्रबोधन, परिवार प्रबोधन का आह्वान संघ ने किया है। और तीसरी अगर एक महत्वपूर्ण बात है कि नागरिक कर्तव्य की, ये विषय ये है कि हम सब लोग अपने सभी लोग मिलकर अगर हम लोग अपने अपने कर्तव्य के प्रति जागरूक होते हैं, भारत में हम लोग इस दिशा में आगे बढ़ने का प्रयास लगातार कर रहे हैं, तो मेरा इस निमित्त आप सब लोगों से यही आह्वान रहेगा कि इस शुभ पर्व पर जब भी हम शुभ दीपावली कहे तो निश्चित रूप से इस दिशा में कोई ना कोई कदम बढ़ाएं। बाकी ये बात हमारे देश का ये सबसे बड़ा पर्व है, देश के हर कोने में होता है और आजकल आप जानते ही हैं कि केवल भारत में नहीं तो दुनिया भर में जो लोग रहते हैं हमारे देश के, भारत के, वो लोग भी दीपावली बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। हमारे दूतावास भी मनाते हैं और आजकल जितनी भी विदेश में सरकारें हैं वो भी पहल करते हैं कि किसी ना किसी तरीके से या तो वो दीपावली मिलन आयोजित करें या भारतीयों के द्वारा जो दीपावली मिलन हो रहा है उसमें वो लोग शामिल हो जाए। तो धीरे धीरे इसको एक दुनिया भर में एक प्रकाश के पर्व के रूप में स्वीकृति मिल रही है। ये हम सब लोगों के लिए बहुत ही गर्व का और एक सुखकारक विषय है। तो इस बात को भी हम लोग नई पीढ़ी तक पहुंचाएं कि हमारे त्योहारों का क्या महत्व है और नई पीढ़ी जिसको आजकल हम लोग जैन जी वगैरह क्या क्या नाम देते हैं, तो उनके लिए भी, उनके जीवन में भी दीपावली जैसे त्योहारों का क्या महत्व है, इसको भी किसी ना किसी तरीके से आप जिस भी आप माध्यम से पहुंचा सकते हो, आपके जो भी आप लिखते हो, बोलते हो, शोज करते हो, तो ये संदेश भी जरूर लेकर जाएं। तो मुझे लगता है कि हमारी जो हजारों वर्षों की ये परंपरा है, ये आने वाले समय में भी और ज्यादा उसमें निखार आएगा और आगे बढ़ेगी। तो मुझे लगता है कि आज के समय में इतनी बात पर्याप्त है। पुनः एक बार आप सब लोग आए और आप सबको बहुत बहुत अभिनंदन, आभार। और ऐसे ही हम लोगों का दीपावली के निमित्त जो हम एकत्रित आए हैं, ऐसा ही हमारा स्नेह आगे बढ़ता रहेगा। यही अभिष्ट चिंतन और फिर से एक बार सबको शुभकामना।